दोस्तों क्या Ranbir Kapoor और श्रद्धा कपूर ने किया है लोगों के साथ मक्कारी, या फिर तू झूठी मैं मक्कार है, मूवी बहुत भारी। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका Tu Jhooti Main Makkaar के फुल मूवी रिव्यू के एपिसोड में। देखो भाई, मैंने इसका इंटरवल तक का रिव्यू आपको बताया, उसके बाद दोस्तों पब्लिक का रिएक्शन भी मैंने आपको बताया कि भाई पब्लिक को ये मूवी कैसी लग रही है। लेकिन दोस्तों अभी आ, मैंने इस मूवी को पूरा देख लिया है। कैसी लगी दोस्तों ये मुझे फुल मूवी, क्या कुछ है इसमें खास, और क्या ये मूवी बॉक्स ऑफिस में वर्क करेगी, और क्या इसमें गाइस कोई नेगेटिव बात भी है, बात करेंगे डिटेल में। उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना जरूरी है। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों देखो, जब इस मूवी का नाम रिवील किया गया था Tu Jhooti Main Makkaar, तो गाइज थोड़ा यार अजीब सा लगा कि यार ये कैसा नाम। हालांकि हमें पता है कि यार लव रंजन की मूवीज़ के नाम ऐसे ही होते हैं, सोनू की टीटू की स्वीटी, प्यार का पंचनामा वन टू। तो कहीं ना कहीं गाइज यहाँ पे हमें लग रहा था कि नाम अतरंगी है, अद्भुत है, तो क्या मूवी भी अलग टाइप की होगी। तो गाइज इसकी जो स्टोरी है आप लोग कह सकते हो कि इसके नाम से हूबहू मैच खाती है। मतलब अगर मैं आपको दोस्तों यहाँ पे स्टोरी बताऊँ तो गाइज स्टोरी बस इतनी है, कौन किसको धोखा दे रहा है, कौन झूठी है और कौन है भाई मक्कार। यहाँ पे श्रद्धा कपूर Ranbir Kapoor को धोखा दे रही है या फिर Ranbir Kapoor श्रद्धा कपूर को। लेकिन भाई साहब यहाँ पे आप लोग कहोगे कि यार इतनी सी स्टोरी, लेकिन दोस्तों जो प्रेजेंटेशन है और जो इसमें आप लोगों को कह सकते हैं कि एक मूल मिलता है, मतलब एक कंक्लूजन जो मिलता है दोस्तों, वो देखने लायक बात है। देखो भाई हर चीज़ में दोस्तों देखो कमियां होती हैं, चांद में भी तो दाग है, तो इस मूवी में दोस्तों कुछ कमी भी है और बहुत सी अच्छी चीज़ें भी हैं। तो सबसे पहले हम लोग पॉजिटिव से बने बात स्टार्ट करेंगे कि पॉजिटिव इसमें क्या क्या चीज़ है। देखो भाई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट दोस्तों मुझे ये लगा कि जो स्टोरी है वो रिफ्रेशिंग है। हालांकि देखो इस टाइप की मूवीज़ दोस्तों बहुत समय पहले बन चुकी है, लेकिन पुराने ज़माने के टाइप के संस्कार दिया करते थे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे न्यू टाइप ऑफ कह सकते हैं कि संस्कार देने की कोशिश कर रहे हैं लव रंजन, जैसे कि फैमिली वैल्यू। आजकल क्या हो रहा है दोस्तों आपको पता है कि यार शादी होती है घर में किसी की, तो वो बीवी जो होती है उसके आके बोलती है यार चलो अलग रहेंगे कहीं, तो इन सब पे दोस्तों कटाक्ष किया गया है और जो गाइस बिल्कुल सीधे निशाने पे लगता है। हमें लग रहा था कि ये जो मूवी है यूथ को पसंद आएगी, न्यू जनरेशन को पसंद आएंगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो <laughs> बड़े बड़े एज के लोग हैं, जो गाइस कह सकते हैं कि फोर्टी प्लस फिफ्टी प्लस हैं, जिनके बच्चों की शादी हो गई है, वो भाई इस मूवी को देखेंगे। लिटरली गाइस ये जो मूवी है बच्चों को भी, यूथ को भी और बड़ों को भी, सबको पसंद आने वाली है। इस तरीके का दोस्तों इस मूवी में हिसाब किताब है। देखो भाई फर्स्ट हाफ यकीनन दोस्तों सेकंड हाफ से कमज़ोर है, ये बात मैं साफ तौर पे कहना चाहता हूँ। फर्स्ट हाफ आप लोग कह सकते हो कि तीन स्टार, तो सेकंड हाफ फोर स्टार। तो गाइज देखो सेकंड हाफ में भी जो इसका क्लाइमैक्स है वो गेम चेंजर है। क्लाइमैक्स ने लिटरली गाइज आंखों में आंसू दिला दिए, मतलब इसका क्लाइमैक्स इस मूवी की जान है। तो क्या क्लाइमैक्स से बन जाएगी बात और मूवी हो जाएगी ब्लॉकबस्टर, वो तो दोस्तों वक्त बताएगा। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग शुरुआत से देखें कि किस तरीके से शुरुआत होती है, तो गाइज यहाँ पे Ranbir Kapoor और जो अपने यहाँ पे बस्सी साहब है, अनुभव बस्सी, वो दोस्तों उनका काम यह है कि वो लोग ब्रेकअप करवाते हैं और वो भी अलग तरीके से, ताकि सामने वाले को गिल्टी ना हो। उनका काम धंधा ही है। लेकिन दोस्तों जो यहाँ पे होता है इंटरवल से पहले, वो लिटरली गाइस मतलब मज़ा बांध देता है। तो इंटरवल तक कह सकते हैं कि मज़ा आने लगता है। शुरुआत में थोड़ा लगता है कि यार क्या हो रहा है ये। और रणबीर कपूर, श्रद्धा कपूर जो गाइस बचकाने कॉमेडी सीन करते हैं, बचकाने यहाँ पे जो प्यार लव एंगल की बनाने की कोशिश करते हैं, यानी कि टाइम पास वाला, वो दोस्तों थोड़ा सा अजीब सा लगता है। लेकिन उसके पीछे लव रंजन की क्या थी गाइस साजिश, वो बाद में पता चलता है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ अच्छी है। थोड़ा आप लोग गाइस कह सकते हो कि बोर भी हो सकते हो, लेकिन वो कुछ पल के लिए। लेकिन जब आप स्टोरी पकड़ोगे तो मज़ा आने लगेगा। यहाँ पे दोस्तों देखो कुछ कमी भी है, और मैं भी दोस्तों ये एक मेजर कमी है। देखो भाई हमें पता है कि लव रंजन की मूवीज़ में डायलॉग लंबे लंबे होते हैं, और Kartik Aaryan ने प्रूफ भी किया है दोस्तों, प्यार का पंचनामा हो, सोनू के टीटू की स्वीटी हो, बंदे ने एक सांस में डायलॉग लंबे लंबे बोले हैं। मैं भी दोस्तों मेरे ख्याल से दो दो तीन तीन चार चार मिनट इतने लंबे डायलॉग है भाई बंदे के। लेकिन दोस्तों यहाँ पे रणबीर कपूर ने बोला तो ठीक है, लेकिन गाइस वो Kartik Aaryan वाली बात नहीं आई पाई। स्वेयर, I am swear दोस्तों, ये बोलना चाहता हूँ मैं भाई, बात सच्चाई की है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ दोस्तों मुझे अखड़ी है। बाकी देखो गाने गाइस इसके ब्लॉकबस्टर हैं, सुपर हिट है मानूंगा, लेकिन दोस्तों गाने छः हैं इस मूवी में, लिटरली छः। चार तो रिलीज़ कर दिया, दो रिलीज़ नहीं किया। हालांकि जो वो वाला गाना था ओ बेदर्दिया गूज़बम ओवरलोडेड, जी हाँ गाइस, उस गाने ने लिटरली मज़ा दिला दिया दोस्तों। बाकी प्यार होता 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 कई बार है, और जो तेरे प्यार में वो गाना भी ठीक था। मतलब गाने से मतलब गाना मतलब इस मूवी का बैकबोन है, कहने की बात ये है। हालांकि कभी कभी लगता है कि यार ओवर हो रहा है, लेकिन ठीक है दोस्तों, गाने अच्छे हैं और लव रंजन की मूवीज़ में गाने भी काफ़ी अच्छे होते हैं। तो कहीं ना कहीं वही चीज़ देखने को मिला है। गाइज अगर मैं यहाँ पे कंपैरिजन करने में आऊँ उनके सोनू के टिट्टू की स्वीटी या फिर प्यार के पंचनामे से, तो ये जो मूवी है आप लोग कह नहीं सकते कि बहुत नीचे है, आ, मतलब लेवल की है मूवी भाई। उन्होंने जो उनको उनकी फिल्म मेकिंग है उन्होंने दिखाया। और देखो सबको पता है दोस्तों अभी यहाँ पे जो आ, <laughs> अब किसी से छुपा हुआ है नहीं, Kartik Aaryan नुसरत भरूचा दोस्तों यहाँ पे कैमियो में है, और लिटरली गाइज दोनों का काम काफ़ी ठीक है। हालांकि Kartik Aaryan को और यूज़ किया जा सकता था, लेकिन जो भी किया है ठीक ही है मेरे हिसाब से दोस्तों, और क्या ही कर सकते हैं, एक लक का फैक्टर है, दोनों को लाते हैं अपने मूवी में, मूवी हो जाती है भाई ब्लॉकबस्टर। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये चीज़ मुझे कुछ अच्छी लगी है। बाकी मैं यहाँ पे दोस्तों कास्ट के ऊपर आऊँगा। रणबीर कपूर, श्रद्धा कपूर। देखो भाई श्रद्धा कपूर की जब से एंट्री होती है वहाँ से जो मामला है वो खुल जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा तेज़ी से मूवी भागती है, फिसल जाती है दोस्तों हाथ से, कहने की बात ये है। रणबीर कपूर दोस्तों कह सकते हैं कि उन्होंने अपने ही हिसाब की एक्टिंग की है, जिस जिस तरीके से वो अपने जॉनर में करते हैं, तो कुल मिला के उन दोनों की एक्टिंग बहुत ज़बरदस्त है। वहीं इसके अलावा डिम्पल कपाड़िया बेहतरीन कलाकार, बोनी कपूर दोस्तों आपको इसमें देखने को मिलेंगे, एक सरप्राइज पैकेज है, हालांकि उतना डायलॉग उनका है नहीं, लेकिन जितना भी है ठीक ही कहूँगा। बाकी दोस्तों देखो बस्सी जो है मतलब टैलेंटेड दोस्तों स्टैंड कॉमेडियन है, इसमें भी दोस्तों उन्होंने अपनी छाप छोड़ी है। और जो वो छोटी बच्ची है, लिटरली गाइस आउटस्टैंडिंग, जो छोटी बच्ची उसने जो काम किया है बाकी बढ़िया। तो क्लाइमैक्स दोस्तों इस मूवी का जान है, फर्स्ट हाफ स्लो स्लो कह सकते हैं, मतलब थोड़ा नॉर्मल है, लेकिन जो क्लाइमैक्स है और जो सेकंड हाफ है वो बाप लेवल का है। तो ये जो मूवी है साढ़े तीन स्टार वाली मूवी है। जो यहाँ पे दोस्तों जो क्रिटिक्स साढ़े चार पाँच दे रहे हैं, तो मेरे हिसाब से दोस्तों वो कुछ यार पैसा खिलाया गया होगा, इतना तो नहीं है, नहीं है भाई, सच्चाई का सच्चाई कहूँगा इतना नहीं है, साढ़े तीन स्टार। क्या कहना है आपका? देखो भाई बॉक्स ऑफिस की गारंटी नहीं लूँगा, नाइन्टी नाइन परसेंट चांस दूंगा कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस में चलेगी, चल जाएगी भाई साहब बॉक्स ऑफिस में, बजट से ज़्यादा कमाएगी दोस्तों ये, लेकिन एक परसेंट चांस है, कुछ भी हो सकता है। क्या कहना है कमेंट में बताओ, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।